हेलो एवरीवन, नमस्कार सभी को। आई होप आप सभी अच्छे होंगे और फिर से आप सभी का स्वागत है। तो चलिए हम लोग जनरल साइंस का मॉडल सेट आज ग्यारह देखेंगे और काफ़ी इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन है जो कि यहाँ से एग्जाम में पूछे जाते हैं, पूछे जाने की संभावना भी होते हैं, चाहे वो स्टेट एग्जाम हो या स्टेट पीसीएस हो या फिर आपका एसएससी हो, रेलवे हो या डिफेंस हो। तो जहाँ भी आपका साइंस से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं जनरल साइंस के, उससे रिलेटेड आपका ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और प्रश्न है कि सबसे हल्का धातु कौन है। तो सबसे हल्का धातु की अगर हम बात करेंगे, सबसे हल्का धातु तो वह जो है आपका लिथियम है, है ना। सबसे हल्का धातु लिथियम है। सबसे हल्का धातु कौन है? तो वह आपका लिथियम है, है ना। नेक्स्ट प्रश्न है, चावल को पॉलिश करने में कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? तो चावल के जो पॉलिश किया जाता है थोड़ा सा ब्राइटनेस के लिए, थोड़ा सा चमकीला के लिए, तो वहाँ पे जो विटामिन होता है ना बी वन थायमिन, वो बिल्कुल नष्ट हो जाता है, है ना। नेक्स्ट है, प्याज तथा लहसुन में गंध किस तत्व के कारण होता है? तो प्याज या लहसुन में जो गंध होता है ना, स्मेल जो होता है, वो किस तत्व के कारण होता है? वो जो कारण है वह पोटेशियम है। क्या चाहिए? पोटेशियम है। नेक्स्ट है, किस पदार्थ को गलाने में, माफ़ कीजिएगा लगाने में, किस पदार्थ को लगाने में रक्त का बहाव रुक जाता है? तो देखिएगा जो आपका फेरिक क्लोराइड है, ferric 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 chloride, ferric chloride को लगाने में क्या है ना, रक्त का जो लविंग है, रक्त का जो प्रवाह होता है, बहता है, वह रुक जाता है, यानी स्टॉप हो जाता है, ठीक है ना। सबसे भारी धातु पूछा जा रहा है, तो सबसे भारी धातु जो है वो आपका ओस्मियम है, है? और सबसे हल्का धातु की अगर बात करेंगे तो लिथियम है। तो दोनों रिलेट कर लीजिएगा, सबसे भारी धातु ओस्मियम और सबसे हल्की धातु क्या हो जाएगा बताइए? लिथियम हो जाएगा, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, डी टू ओ का सामान्य नाम क्या है? तो डी टू ओ का जो सामान्य नाम है भारी जल है, जिसका अनुभार बीस होता है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार प्रश्न पूछे गए हैं बीपीएससी में, ठीक है ना। नेक्स्ट है, पृथ्वी की भूपर्पटी पर सर्वाधिक कौन सा तत्व, कौन सा तत्व मिलता है? तो पृथ्वी पे जो भूपर्पटी पर है ना, सर्वाधिक कौन सा तत्व मिलता है? वह ऑक्सीजन मिलता है। क्या मिलता है? ऑक्सीजन मिलता है। नेक्स्ट, प्राकृतिक वर्ण के सिद्धांत को प्रतिपादित किसने किया? तो सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो वह डार्विन साहब ने। कौन साहब ने? डार्विन साहब ने। नेक्स्ट है, फोटोक्रोमिक कांच में क्या व्यवहृत होता है? तो फोटोक्रोमिक कांच में क्या व्यवहृत होता है? तो वह होता है सिल्वर आयोडाइड। क्या होता है? Silver iodide. नेक्स्ट है, नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो वह साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। कौन कौन विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाती है? तो विटामिन सी को गर्म करने पे क्या होता है ना कि नष्ट हो जाता है। जिस तरह से सब्जी के धोने में विटामिन नष्ट होता है ना, उसी प्रकार विटामिन जो विटामिन सी है ना, वह गर्म करने पे नष्ट हो जाता है। नेक्स्ट है, स्याही के धब्बे को मिटाने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो जो स्याही का धब्बे जो होता है ना, उसको अगर मिटाना है ना तो वह जो ऑक्जेलिक अम्ल है उसका प्रयोग करते हैं, उसका यूज़ करते हैं, ठीक है ना। कीटों में क्या होते हैं? तो कीटों में जो होते हैं ना, छह पाद एवं चार पंख होते हैं। नेक्स्ट है, खाना को ज़्यादा पकाने पर कौन सा अम्ल नष्ट हो जाता है? तो खाना को अगर ज़्यादा आमतौर पे पकाइएगा तो जो आपका फोलिक अम्ल है वह नष्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो वह लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, दूध में, मिल्क में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट है, ग्वाइटर रोग का क्या कारण है? तो शरीर में आयोडीन की कमी के कारण ग्वाइटर रोग हो जाता है, जिसे आप आमतौर पे घेघा भी बोलते हैं, है ना। नेक्स्ट है, एपीकल्चर संबंधित है, रिलेटेड है, या मधुमक्खी पालन से संबंधित है एपीकल्चर। नेक्स्ट है, सेरीकल्चर संबंध किस क्षेत्र से है? तो वह रेशम उत्पादन से सेरीकल्चर संबंधित है। प्रोटीन का पाचन किस अंग में होता है? तो प्रोटीन का जो पाचन होता है ना, वह छोटी आंत में होता है, छोटी आंत में प्रोटीन का पाचन होता है, किस आंत में? छोटी अंग में। नेक्स्ट है, हीमोफीलिया किस प्रकार का रोग है? तो हीमोफीलिया जो है ना, वह आनुवंशिक प्रकार, आनुवंशिक है। तो हीमोफीलिया जो है ना, वो आनुवंशिक रोग है। कौन है? हीमोफीलिया। नेक्स्ट है, दूध का फटना, दूध से दही बनना या किस प्रकार की आ, किस क्रिया से होती है? तो वह किण्वन के क्रिया के ही कारण दूध का जो फटना होता है, दूध से दही का बनना होता है, वह किण्वन प्रक्रिया के ही कारण होता है। तो याद रखेंगे, दूध का फटना साथ ही साथ दूध से जो दही बनता है वो किण्वन प्रक्रिया के कारण। तो I hope ये ये स्मॉल वीडियो में, यानी छोटे से वीडियो में हम लोग ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव प्रश्न को मैंने वन लाइनर के फॉर्म में देखने का प्रयास किए, जो कि काफ़ी और जेन्युइन क्वेश्चन है और जनरल साइंस से रिलेटेड बेसिक ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है और यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो thank you so much for watching this session. यदि आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसे शेयर करें, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।